नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शेखर रंजन और स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने study channel IAS PCS academy में। दोस्तों, हमने जो SSC GD UP police को टारगेट करते हुए प्रश्नों की जो श्रृंखला चालू की थी, उसी को जारी रखते हुए आज हम प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री लेकर आपके सामने आए हैं। <clears throat> तो आप ये प्रैक्टिस सेट अटेम्प्ट करें और आपका जो भी स्कोर रहा वो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, ये देखिए, निर्देश प्रश्न एक से दो तक प्रत्येक वाक्य में रेखांकित मुहावरे से सही अर्थ का चयन कर उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से कीजिए। तो पहला प्रश्न चलिए शुरू करते हैं। वह सदा धन अर्जित करने के लिए जोड़ तोड़ करता रहता है। <clears throat> तो इसके ऑप्शंस आपके सामने हैं, गलत सही उपाय करना, हिसाब लगाना, ध्यानमग्न ध्यानमग्न रहना और उपाय सोचना। तो बताइए फ्रेंड्स, इसका आंसर क्या होगा? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए, यानी कि गलत सही उपाय करना। <clears throat> यानी कि आपने सुना भी होगा, जैसे अगर आप कुछ गलत काम करने लगते हैं पैसे कमाने के लिए तो घर वाले कहते हैं कि क्या जोड़ तोड़ कर रहे हो, इधर से उधर जोड़ जोड़ा जाड़ी करते हैं, ठीक है। तो उसी तरह से गलत सही उपाय करना यानी कि कुछ भी करना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। चलिए अब नेक्स्ट अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा है, राहुल ने तो आग में घी डालने का काम किया। देखिए इसके ऑप्शन है यज्ञ करना, खुशी मनाना, रोशन करना और जो फोर्थ ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर डी, उत्तेजित करना। तो देखिए जब कोई आग में घी डालने का काम करता है तो इसका मतलब क्या होता है कि कोई उत्तेजित कर रहा है किसी को, यानी कि कहीं अगर लड़ाई झगड़ा चल रहा है तो उसमें बहुत बार आपने सुना भी होगा, लोग कहते हैं कि आग में घी मत डालो, तो इसका मतलब होता है लो, हम लोगों को उत्तेजित कर देते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अब तीसरा प्रश्न देखते हैं। देखिए तीसरा प्रश्न है, मोहन ने टीवी खरीदने के लिए राहुल से उधार तो ले लिया, किंतु जब पैसा लौटाने का समय आया तो उससे आंख चुराने लगा। तो इसके ऑप्शंस हैं मित्रता छोड़ देना, कतराना, धोखा देना या ठगना। तो फ्रेंड्स इसका आंसर आप लोग बताएं। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, यानी कि कतराना। यानी कि जब उसने उधार तो ले लिया लेकिन जब पैसा लौटाने का समय आया तो लोग नज़र चुरा के निकल जाते हैं, ठीक है। तो उसी का ये मतलब है कि कतराना यानी कि पैसे देने पैसे देने का मन ना करना। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी। चलिए अब अगले प्रश्न पर चलते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अगला जो हमारा प्रश्न है प्रश्न नंबर चार से छः तक, प्रत्येक वाक्यांश के अर्थ के लिए उपयुक्त लोकोक्ति का चयन उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से कीजिए। तो प्रश्न चार है, अयोग्य व्यक्ति को उत्तम वस्तु मिलना।
तो इसके जो ऑप्शंस हैं वो हैं कौआ भी हाड़ ना ले जाएगा, अंधेर नगरी चौपट राजा, टके सिर बाजी टके सिर खाजा, चूनी कही मोई घी से खाऊ, छछूंदर के सिर में चमेली का तेल। तो देखिए अयोग्य व्यक्ति को उत्तम वस्तु मिलना, इसका मतलब क्या होगा? यानी कि इसका देखिए आपको ऑप्शन इस पता चला होगा ऑप्शन डी, यानी कि छछूंदर के सर में चमेली का तेल, यानी कि किसी कोई उस चीज़ के काबिल नहीं था लेकिन उसे वो चीज़ मिल जाए, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। आपूर्ति कम खपत अधिक। तो इसके जो फ्रेंड्स ऑप्शन है वो हैं एक अनार और सौ बीमार, इमली के पात पर बारात का डेरा, घड़ी में घर जले अढ़ाई घड़ी भद्रा, आग लगने पर तापने को तैयार। <clears throat> तो देखिए हमारा प्रश्न क्या है, आपूर्ति कम खपत अधिक, यानी कि आपूर्ति कम है, यानी कि आपके पास सामान कम है लेकिन उसे खाने वाले लो, लोग ज़्यादा हैं। तो इसमें आपको ऑप्शन देखने से पता चल रहा होगा कि जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है फ्रेंड्स, यानी कि एक अनार और सौ बीमार, यानी कि लोग तो ज़्यादा हैं लेकिन वो एक ही चीज़ को पसंद करते हैं, यानी कि सबको वही चाहिए, तो इसलिए कहेंगे एक अनार और सौ बीमार। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर सिक्स, आवश्यकता से कहीं न्यून वस्तु की प्राप्ति, यानी कि आपको कोई चीज़ बहुत अधिक चाहिए लेकिन आपको मिल रही है थोड़ी सी, जिससे आप संतुष्ट नहीं हैं। ठीक है, तो इसके ऑप्शंस क्या है, ओस चाटने से प्यास नहीं बुझती, ऑप्शन बी है खोदा पहाड़ निकली चुईया, ऑप्शन सी है कहाँ चावल कहाँ गेहूँ, और ऑप्शन डी है थोता बाजे थोथा चना बाजे घना। तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? <clears throat> तो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि ओस चाटने से प्यास नहीं बुझती। ठीक है, यानी कि आपको बहुत ज़्यादा प्यास लगी लेकिन अगर आपको कोई थोड़ा सा पानी देके कहे ले लो अपनी प्यास बुझा लो, वो आपके गले के अंदर ही नहीं उतर रहा है, तो फिर उसका फ़ायदे उसका फ़ायदा ही क्या रहा। इसलिए आवश्यकता से कहीं न्यून वस्तु की प्राप्ति, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ओस लग ओस चाटने से प्यास नहीं बुझती। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। अगला जो हमारा प्रश्न है वो है सात से नौ तक प्रत्येक प्रश्न में दिए गए शब्द के समानार्थी शब्द का चयन उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से कीजिए। तो देखिए इसमें आपको समानार्थी शब्द का चयन करना है। ठीक है, तो क्या है, कृति। तो कृति का मतलब ऑप्शन आपके हैं प्रशंसा करने वाला, या फिर कीर्ति, या फिर रचना। तो देखिए कृति का ऑप्शन हो जाता है ऑप्शन डी, यानी कि कोई कृति करना। ठीक है, यानी कोई रचना करना, जैसे आपने कोई, आप एक लेखक है, आपने कोई किताब लिख दी या फिर आपने कुछ ऐसी कोई चीज़ बना दी। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए तो हम अपने अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है अनभिज्ञ, इसका आपको समानार्थी शब्द बताना है। तो इसके जो ऑप्शंस हैं वो है ऑप्शन ए जानकार, ऑप्शन बी भिक्षुक, या ऑप्शन सी अभिनेता, या फिर नावाकिफ, यानी कि नावाकिफ, यानी कि आप वाकिफ नहीं है किसी चीज़ से, यानी कि आप जानते नहीं उस चीज़ को। तो अनभिज्ञ, अनभिज्ञ का मतलब भी यही होता है कि आप किसी चीज़ से भिज्ञ नहीं है, यानी कि आप जानते नहीं हैं, आपकी पीठ पीछे कुछ हो रहा है।
और नावाकिफ का मतलब, लेकिन ये मतलब उर्दू में नावाकिफ होगा और जो हिंदी में है ये अनभिज्ञ कहलाएगा, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अब हम अगले, अपने अगले प्रश्न पर चलते हैं। तो हमारा अगला प्रश्न है डाहा। तो इसका देखिए आपको समानार्थी शब्द बताना है। तो इसके ऑप्शंस, पहला ऑप्शन है अवन, दूसरा ऑप्शन है अवध्वंस, तीसरा ऑप्शन है डास, या फिर चौथा ऑप्शन है ईर्ष्या। तो देखिए हमारे जो यूपी है यहाँ पे क्षेत्रीय भाषा में बोलते भी हैं, गांव में जब आप चले जाएंगे, अगर आप किसी से जैसे देखते हैं आप कोई किसी से ईर्ष्या करने लगता है, यानी कि जलन होती है उसे, तो उसको उसे हम लोग क्या बोलते हैं कि तुझे डाह हो रहा है, ठीक है। तो इस टाइप से हमारे जो यूपी में तो और जगह को तो पता नहीं, लेकिन यूपी में ज़्यादातर ऐसा बोला जाता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी, ईर्ष्या करना, यानी कि डाह, डाह होना, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए हम अब अगले, अपने अगले प्रश्न पर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है धवल। इसका आपको बताना है समानार्थी शब्द। तो देखिए धवल का मतलब क्या होता है? उजाला, कोरा, चोरी या मामूली। तो देखिए धवल का जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि उजाला। और धवल का मतलब चमकदार भी होता है, और इसका मतलब होता है जैसे कोई अगर बहुत सफ़ेद वस्तु है तो आप उसको भी धवल बोल सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए। चलिए अब हम अग, अपने अगले प्रश्न पर चलते हैं। तो हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न 11 से 12 तक, प्रत्येक शब्द के लिए उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से पर्यायवाची शब्द छांटें। अब आपको पर्यायवाची शब्द छांटना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए 11 नंबर का प्रश्न है विद्युत, यानी कि आपको इसका पर्यायवाची बताना है। तो आपके ऑप्शंस रहे ये आपके सामने, गर्जन, दामिनी, चमक या पयोद। तो देखिए गर्जन, गर्जन का तो मतलब हो गया कि बादल का गर्ज, गरजना, ठीक है। चमक, चमक क्या होता है? चमक का तो मतलब हो गया एक तरीके से मान लो रोशनी का पर्यायवाची हो सकता है। पयोद, पयोद तो बादल को बोलते हैं, यानी कि जब वो बरसात होने वाली होती है, ठीक है, तो इसलिए पयोद उसे बोलेंगे। तो लेकिन जो दामिनी होती है इसका मतलब होता है विद्युत, ठीक है फ्रेंड्स। तो हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी, दामिनी। अब देखिए ऑप्शन नंबर बारह देखते हैं, इसका आपको पर्यायवाची बताना है जानवी का। तो जानवी का आपको पर्यायवाची बताना है, तो आपके ऑप्शंस ये रहे आपके ठीक सामने, संसार, जानने वाली, सुरसरी या जहन्नुम। तो देखिए फ्रेंड, जानवी का मतलब होता है, जानवी वैसे हम लोग नदी को बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें आपको एक ही ऑप्शन ऐसा दिख रहा होगा जो आपको नदी से मिलता जुलता दिख रहा है, सुरसरी, ठीक है। सुरसरी, सरिता, तटनी, तरंगिनी, त्रिपथगा, निम्नगा, वाहिनी, ये सब नदियों के उदाहरण पर्यायवाची हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
अब देखिए, अब हम देखते हैं ऑप्शन क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अंज। तो देखिए, अंज इसके जो आपके सामने ऑप्शंस ये रहे। पहला ऑप्शन है गुलाब, दूसरा है पद, तीसरा है अंदाज, और जो ऑप्शन नंबर डी है वो है काजल। तो देखिए, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि काजल। अंज का पर्यायवाची काजल होगा। तो चलिए अब हम अपने अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रश्न संख्या चौदह है, धाता। अब आपको इसका पर्यायवाची बताना है। तो इसके जो ऑप्शंस हैं वो हैं विष्णु, धाय, पक्ष, हार। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विष्णु, यानी कि धाता। यानी कि धाता का मतलब पालनहार भी एक तरीके से होता है फ्रेंड्स, ठीक है। तो आप धाता का मतलब पालनहार, विष्णु भी हमारे पालनहार हैं। और ज़्यादातर लोग जो है वो पूजा करते हैं तो माँ बाप के लिए भी पालनहार शब्द का इस्तेमाल होता रहता है, ठीक है। तो पालनहार के कई पर्यायवाची हो सकते हैं, लेकिन जो इसका मुख्य पर्यायवाची अगर माना जाए तो वो आपका विष्णु को ही माना जाएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, विष्णु। चलिए अब हम अपने अगले प्रश्न पर चलते हैं। अब देखिए यहाँ पे फिर से कुछ चेंज हुआ है, यानी कि प्रश्न पंद्रह से अठारह तक प्रत्येक शब्द के लिए उसके नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विलोम शब्द छांटिए। अब देखिए, पहले आपको समानार्थी बताना था, फिर आपके लिए पर्यायवाची आया, अब आया है विलोम शब्द बताना है आपको, ठीक है फ्रेंड्स। तो हमारा पंद्रह नंबर प्रश्न है मंद, यानी कि मंद का आपको विलोम शब्द बताना है। तो इसका जो ऑप्शंस हैं वो रहे ये आपके सामने, सुक्त, द्रुत, शीघ्र या फिर त्वरित। तो देखिए सुक्त, सुक्त का मतलब क्या हुआ? सुक्त का मतलब हुआ कोई चीज धीरे धीरे, द्रुत, शीघ्र और त्वरित, इसका तो आपको पता ही चल रहा होगा। जैसे द्रुत का मतलब होता है बहुत तेजी से कोई काम अगर किया जाए, शीघ्र ये तो सबने ही सुना है कि शीघ्र करो, देर हो रही है। त्वरित, त्वरित क्या होता है? एकदम इंस्टेंटली कोई काम करते हैं, नहीं अचानक से कोई काम हो जाना, ठीक। तो इसका एक ही ऑप्शन सही है और वो है ऑप्शन नंबर बी, द्रुत। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए अब हम अपना अगला प्रश्न देखते हैं, अनाथ। तो देखिए अनाथ का जो ऑप्शन है वो रहे ये आपके सामने, धनी, सनाथ, निर्धन या बेकार। तो देखिए इसके जो ऑप्शंस हैं हमने आपको बता दिया, अब आपको इसका आंसर बताना है। तो देखिए अनाथ का क्या आंसर होगा, ये हो जाएगा आपको सामने दिख ही रहा होगा, धनी, सनाथ, निर्धन या बेकार। तो अनाथ का विलोम शब्द आपको बताना है, ठीक है। मैं यहाँ पे वही अभी थोड़ा पहले कंफ्यूज हुआ था कि यहाँ पे आपको विलोम शब्द बताना था मंद। तो मंद का क्या होता है? द्रुत, यानी कि एकदम तेजी से कोई काम करना, ठीक है। तो यहाँ पे वही थोड़ी सी आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है।
तो आपको यहाँ देखिए अनाथ, तो इसका विलोम बताना है। तो अगर कोई अनाथ है तो उसका विलोम सनाथ होगा, सीधी सीधी सी बात है, ठीक है। <clears throat> देखिए यहाँ पे ऑप्शन आपको गलत दिया गया, ऑप्शन डी बेकार, लेकिन इसका जो विलोम शब्द होगा वो होगा सनाथ, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए हम अपने अगले प्रश्न पर चलते हैं। आकर्षण, तो देखिए आकर्षण, इसका आपको आंसर बताना है। इसके जो ऑप्शन है ये आपके सामने आकृष्ट, विकर्षण, अनाकर्षण या पराकर्षण। तो देखिए आकर्षण का विलोम शब्द क्या होता है? आकर्षण का विलोम शब्द हो जाएगा विकर्षण, यानी कि आपको अगर किसी चीज से आकर्षण हो रहा है और फिर उसका अगर उल्टा कर दें तो आपको उसी चीज से विकर्षण होगा, यानी कि आपको अब आपको मतलब उस चीज से उतना लगाव नहीं रहा, आप उससे अब अलगाव महसूस कर रहे हैं, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अब हम अपना अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए हमारा अगला प्रश्न है विस्तार, ठीक है। तो विस्तार क्या होता है? विस्तार जैसे आपने सुना भी होगा कि कोई बात अगर है तो उसे विस्तार से बताओ, ऐसे बोल देते हैं लोग कि विस्तार से हमें समझाओ, <clears throat> ठीक है। तो आपके ऑप्शन हैं ये विस्तार का, लेकिन आपको विलोम शब्द बताना है यहाँ पे। तो इसका ऑप्शन है लघु, छोटा, सूक्ष्म या संक्षेप। तो अगर कोई बात विस्तार में बताई जा रही है तो फिर अगर उसका हम विलोम करेंगे तो जाहिर सी बात है कि उसका विलोम जो होगा वो संक्षेप ही होगा। जैसे कोई बात विस्तार में बता रहे थे, फिर आपने ये भी सुना होगा जैसे कभी कभी प्रश्न भी आ जाता है कि संक्षेप में समझाएं, तो उसका मतलब ये होता है कि बहुत सीमित शब्दों में आपको उसका उत्तर देना है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संक्षेप। चलिए अब हम अपना अगला प्रश्न देखते हैं 19 से 21। देखिए प्रत्येक की वर्तनी के लिए चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से एक विकल्प में शब्दों की वर्तनी दी गई है, शब्दों की शुद्ध वर्तनी दी गई है, आपको शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। तो देखिए यहाँ पे तो प्रश्न ही नहीं छपा हुआ है, यहाँ पे तो प्रश्न ही गायब है। चलिए अगला प्रश्न हम देखते हैं, ये भी गायब है, ये भी गायब है। <clears throat> चलिए देखिए अब twenty number twenty two number देखते हैं, उसमें कोई दिक्कत आ गई इसलिए वो सही से छपा नहीं है। चलिए बाईस नंबर प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से विधिवाचक वाक्य का चयन कीजिए। तो इसका पहला ऑप्शन है हो सकता है मैं अपने जन्मदिन जन्मदिन पर सब मित्रों को बुलाऊं। ऑप्शन बी है मैंने पिछले महीने ही यह मकान खरीदा था। ऑप्शन सी है कर्म करो फल की चिंता मत करो। ऑप्शन डी है तुम सब सुखी रहो। तो इसमें आपको क्या पूछा गया कि विधिवाचक वाक्य कौन सा है। तो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि मैंने पिछले महीने ही यह मकान खरीदा है, ठीक है। अब जैसे ऑप्शन ये ऑप्शन सी भी नहीं मैच कर रहा है, तुम सब सुखी रहो, ये तो इच्छावाचक ऐसे ही पता चल रहा है। और ऑप्शन ए ए है हो सकता है, तो ये संदेहवाचक हो गया, ठीक है। तो विधिवाचक इसमें एक ही है कि मैंने पिछले महीने यह मकान खरीदा था।
चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं, तेईस से पच्चीस, इसमें भी जो हमारा वो ठीक से छपा नहीं है, ठीक है। इसमें आपको चार चार विकल्पों में शुद्ध वाक्य को चिन्हित करें। अच्छा ठीक है, तो देखिए इसमें आपको शुद्ध वाक्य बताना है। जो धन का भूखा है वह साधु नहीं है। मुझे इस अधिवेशन का समाचार नहीं मिला था। मेरी कविता मुद्रित हो रही है, वहाँ भारी भरकम भीड़ थी। तो इसमें आपको शुद्ध वाक्य बताना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, मेरी कविता मुद्रित हो रही है। अब देखिए ए में क्या है, जो धन का भूखा है वह साधु नहीं है, यानी कि जो धन का भूखा है वह साधु नहीं है। मुझे इस अधिवेशन का समाचार नहीं मिला था, यानी कि यहाँ पे समाचार की जगह क्या हो, सूचना होनी चाहिए। वहाँ भारी भरकम भीड़ थी, भीड़ जमा थी, तो भारी भरकम नहीं होगा, यहाँ पे होगा यहाँ बहुत भीड़ जमा थी, ठीक है फ्रेंड्स। <clears throat> और यहाँ पे क्या होगा, जो धन का भूखा नहीं, यहाँ पे होगा जो धन का लोभी है वह साधु नहीं है, ठीक है। तो चलिए हम अपने पिछले प्रश्न देख लेते हैं, इसमें अगर कोई गलती हुई है। अच्छा, इसमें आपको शुद्ध वर्तनी बतानी है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसमें आपको शुद्ध वर्तनी बताइए, शताब्दी, शताब्दी, शताब्दी या शताब्दी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, बाकी तो तीनों गलत आपको दिख ही रहे हैं। चलिए ट्वेंटी नंबर प्रश्न देखिए, उत्सव, उत्सव, उक्ततव या फिर उत्सव। तो देखिए इसमें तो आपको साफ साफ पता चल रहा है कि ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है ये। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अक्रप्रश्यता, अस्पृश्यता, अस्पृश्यता या अस्पृश्यता, ठीक है। देखिए ये सबसे इजी पार्ट होता है हिंदी का वर्तनी वाला, ठीक है। आपको वर्तनी पहचानने में जितनी आसानी होती है इतनी किसी चीज़ में नहीं होती है। तो देखिए आप इसमें देख ही पा रहे होंगे, इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, ये तो हो चुका है। अब देखिए ट्वेंटी थ्री नंबर भी हो चुका है। ट्वेंटी फोर नंबर देखिए, बहुत भोजन बहुत लजीज है। मेरा नाम श्रीमती अनु है। अभंग एक प्रकार का मराठी छंद है। लगभग दो दर्जन के करीब सेब मैंने उसे दिए। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भोजन बहुत लजीज है, यानी कि तीनों ऑप्शन बाकी गलत हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए, दशरथ का जीवन अपने ज्येष्ठ पुत्र राम पर निर्भर था। ऑप्शन बी है, रामायण के पढ़ने से समस्त प्राणी मात्र का कल्याण हो सकता है। ऑप्शन सी है, मित्र के पत्र से उसे शक्ति मिली। और ऑप्शन डी है, मेरे पास किसी और दूसरे व्यक्ति को भेजो। तो इसका आपको करेक्ट आंसर बताना, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसका फ्रेंड्स करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। दशरथ का जीवन अपने ज्येष्ठ पुत्र राम पर निर्भर था और इसमें क्या रामायण के पढ़ने से समस्त प्राणी मात्र, देखिए यहाँ समस्त और प्राणी मात्र एक साथ आ गया तो गलत हो ही गया। मित्र के पत्र से उसे शक्ति मिली, ठीक है। तो मित्र के पत्र से उसे शक्ति नहीं मिली, मित्र के पत्र से उसे साहस मिला हो सकता है यहाँ पे, ठीक है।
ऑप्शन डी है, मेरे पास किसी और दूसरे व्यक्ति को भेजो। तो देखिए यहाँ पे किसी और दूसरे एक साथ आ रहा है, यहाँ पे क्या होना चाहिए था, मेरे पास किसी दूसरे व्यक्ति, किसी व्यक्ति को भेजो, या फिर ये हो सकता था मेरे पास दूसरे व्यक्ति को भेजो, ठीक है। यहाँ पे ये दोनों एक साथ नहीं आ सकते, इसलिए ऑप्शन डी भी गलत हो गया। तो जो ऑप्शन ए है वो करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं, ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी एट। नीचे प्रत्येक वाक्य खंड पर एक शब्द के लिए चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से जो विकल्प सही है उसका चयन कीजिए। तो देखिए ट्वेंटी सिक्स नंबर क्या है, जिस पर कोई लांछन ना लगाओ। तो जिस पर कोई लांछन ना लगाओ उसे हम क्या कहेंगे, निर्दोष, अकलंक, निष्कलंक या अकलंकित। तो देखिए निर्दोष क्या होता है, जिसने कोई भी मतलब कोई दोष ना किया हो, यानी कि वो निर्दोष है, ठीक। तो इसका तो ये तो होगा नहीं। अकलंक, अकलंक कुछ नहीं होता है, निष्कलंक और अकलंक अकलंकित, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा निष्कलंक, यानी कि उसके ऊपर कोई भी कलंक नहीं। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओ एक मिनट, <clears throat> चलिए ट्वेंटी सेवन नंबर देखते हैं। हर काम को देर से करने वाला, ठीक है। तो हर काम को देर से करने वाला जो बहुत टाइम लगाता है उसे हम लोग क्या कहेंगे, उसे कहेंगे दीर्घसूत्री। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए अब हम अपना अगला प्रश्न देखते हैं, एक के बाद एक क्रम से। तो देखिए ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, एक के बाद एक क्रम, क्रम से तो मतलब क्रमागत, तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए ऑप्शन ट्वेंटी नाइन देखिए, ट्वेंटी नाइन नंबर का प्रश्न देखिए, कान देना। इसमें आपको क्या बताना है, नीचे दिए गए मुहावरों और लोकोक्तियों के अर्थ बताने के लिए चार चार विकल्प दिए गए हैं, प्रत्येक के लिए उपयुक्त अर्थ वाला विकल्प चुनना है आपको। तो कान देने का मतलब क्या होता है, तो कान देने का जो मतलब होता है वो होता है ध्यान देना, यानी कि ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अब थर्टी नंबर का हम प्रश्न देखते हैं और ये हमारा अंतिम प्रश्न होगा आज का। और आपने जितने भी आपका जो भी स्कोर रहा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर कोई आपको कोई सुझाव देना है तो वो भी आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो, तो तीस नंबर का प्रश्न क्या है, खेत आना, यानी कि खेत आना का मतलब होता है, इसमें लोग कंफ्यूज हो जाते हैं अक्सर, लेकिन ये बहुत ही ईजी होता है। खेत आना का मतलब होता है कि युद्ध में शहीद होना। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो ये थे आज के हमारे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। आपको लगातार ये प्रश्न करने हैं और जो भी आपको सुझाव हो और अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें, क्योंकि SSCGD के जो फॉर्म हैं वो चालू हो चुके हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको जम के मेहनत करनी है, क्योंकि जो सरकारी नौकरी है वो तो आप लोग देख ही रहे होंगे, इतनी आसानी से आजकल मिलती नहीं है, बहुत ही कम फॉर्म आते हैं, उसमें भी धांधली हो जाती है। आपने लेखपाल में भी देखा होगा और जो पिछली परीक्षाएं हुई हैं, ठीक है। तो आपको अपनी पूरी मेहनत करके रखनी है, आप अपनी थ्योरी भी पढ़ें, हमारे चैनल पे आएँ और ये प्रैक्टिस सेट लगाएं और अपनी हिंदी को बहुत ही मजबूत करें, ठीक है। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, शेयर ज़रूर करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।